सी एमो के खिलाब विशेश सम्मेलन की तेयारी हाई कोट ने लगा रखा है इस्टे अब जानना होगा कि क्या परिशत जाएगी न्यायलाई के विरुद्ध नमस्कार देखिये नीमच की विशेश खबर नगरपाली का नीमच की सी एमो गरीमा पाटिदार का तबातला किये बगेर सतना से नगर निगम उपायुक्त एपीएस गहरवाल को सी एमो बना कर नीमच बेज दिया था शासन के इस आदेश के खिलाप सी एमो पाटिदार ने हाई कोर्ट से स्टेल ले लिया था जिसमें उन्होंने उलेक किया था कि उन्हें नीमत में पदस्त हुए मत्र पांच मा बीते हैं और उनकी जगन नया सी एमो बेज दिया है जबकि उनका तबातला अब तक नहीं किया हैं सासन के आदेश के खिलाप हाई कोर्ट ने इस्टे दे दिया था और नगरिये प्रसासन विभाग को नोटिस देकर जवाब तलग किया हैं हाला कि सी एमो पाटिदार जब इस्टे लेकर हाई कोर्ट गई थी तब सतना से रिलीव होकर गहरवाल भी नीमस पहुँच गए थे अब नई खबर ये है कि भाजपा पार्षद दल सी एमो गरिमा पाटिदार के खिलाप विशेश प्रस्ताव लगाने के प्रयास में हैं सोमवर तक विशेश प्रस्ताव के आवेदन पर करीब 10 से 12 पार्षदों के हस्ताक्षर भी हो चुके थे हाला कि यह पूरी कारिव बुलाया जा सकता है लेकिन अब बड़ा सवाल यह उठता है कि जब सी एमो के तबातले की मामला हाइकोर्ट से विचार धिन हे और हाइकोर्ट से एमो गरिमा पाटिदार इस्टे मिला हुआ है जैसे मैं क्या सी एमो के खिलाप परिशद में विशेश सम्मेलन बुला कर पर पारिमा पाटिदार के खिलाब परिश्ट में जो विशेश सम्मेलन लाने की कारिवाही और चर्चा चल रही है इस संबंद में जब वरिष्ट अधिवक्ता महेश पाटिदार से चर्चा की गई तो उनका कहना था कि किसी भी मुद्दे पर विशेश सम्मेलन बुलाना और संक अगर परिशद में इस्टे लेकर पदस्त CMO के खिलाब कोई प्रस्ताव आता है उसे पारित होने पर भेजने भी CMO को ही है अब उस पर सासन निर्ड़े क्या लेता है या सासन पर ही निर्बर करता है पर मामले में न्यायले ने इस्थगत दे रखा है तो न्यायाले के निड़े तक पारित प्रस्ताव का कोई ओचित्य नहीं है यह एक तरप से न्यायाले के इस्टे आदेश को चुनोती देने जैसा है अधिक जानकारी के लिए देखते रहिए हमारे साथ MP7 News